मैं आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे तो अभी हरे जारी के कुट्टी फार्म के अंदर डाल दी गई है और अपनी सभी गाय भी खा भी रही है और अपने रात को अपनी गंगा गाय को बांद के रखा था और और रात को दुसरी गाय को मारे ना इसलिए लेकिन आज सु चुछ धिया भाग दोड़े नहीं घंगाय खुली लेकिन हमने रादा को बाहर ही रकरहा है कि ए सबसे ज्यादा ने जो विक्रम हैすवारी मंगल है तुम इसलिए भागती है पर्सकूरी सबस्क्तार सु चारे की पीछे ज्यादा नहीं पर रहती है तो निना इसल always पर मूझ तो मुझे एक कमेंट थी कि आप राधा को उस वाले फार्म पर क्यों नहीं ले जाते उन सब के साथ चरने के लिए तो मैंने बताया था आपको कि ये दो महीने बाद बच्चा देने वाली है लेकिन मैंने इसकी बारे में डीटेल में पिता जी से पूचा ये कब बच्चा दे दो चार दिन आगे पिछे हो सकते तो पंदरा तरीक हम मान के चलते है ये तो फिर पंदरा तरीक के दो या तीन दिन पहले या फिर दो या तीन दिन बाद ये कुछ दस दिन मान लो आगे पिछे हो सकते तो एक महिना है और एक महिने के लिए हम अगर उसको उस वाले फार्म उस वाले फार्म पर ही सिफ्ट कर दें क्योंकि यह पर थोड़ी ज्यादा ही शेतानिया करती है तो उदर रहेगी तो थोड़ी शांत हो जाएगी और चारा अगर इसको कम लगा तो हम या फिर उदर ले जाएंगे थोड़ा बुट डालने तो दोनों अलग अलग रहेंगे तो एक आखिले को समालने में दिक्कत आएगी तो दो लोग रहेंगे तो बड़ी आसे इन सबको हम समाल पाएंगी इसलिए हम अभी नहीं ले जाए थोड़ी लक्षमी के मां उदर सेट हो जाए तो यह भी थोड़ी दिनों के लिए जाएगी या फिर नहीं भी उसका कुछ फिक्स नहीं है बाकि पिर निम के पेल के निशे जो च्छोटे सेटान चारा खारे उन चारों को भी चराने के लिए चोणना है क्योंकि अभी थोड़े बड़े हो गए तो आदत लग जाएगी फिर बाद में गर्मियों के सिजन में चारा रहता नहीं है तब यह वहाँ पे चारा नहीं खाएगी तो चारों बाकि फिर अपनी लक्षमी भी जाएगी उनके साथ तो पाच बच्चे जाएगे रामजी और दिकत ना हूँ इसलिए हमने इसको यहाँ रहता है तो फिर उसके मा के साथ कप की चली जा चुकी थी बाखी फिर वह चारों शेतान उनमें भी अभी अपनी जो गुडिया है तो यह सामने रादा गुडिया की मा तो कि गुडिया भी दूद बिल्कुल नहीं पीती तो तो एक आदमी को दिखकत है इसलिए हम सबको साथ ले जाना होगा इन सबको बच्चों को और दो लोग समालेंगे तो अभी थोड़ी दिनों की दे रहे है राद है वह भी चली जाएगी फिर गुड़िया भी उसके साथ जाएगी मंगल इस सेड में कोने में घूम रहा है उसक तब से दूद पीकी निकलाए तब से यह कोने में के खड़ाई क्या पता इसको क्या हुआ अकेला रहता है भी ज्यादा तर और अपनी गोरी भी आज सुबह में कुराग भी निखाए उसने और अभी चारा रखा है वो भी ठीक से नहीं खा रहे हैं कि अपने खबुतर खार चान भाषदॉम nine माजुस है मंगल उसका दोस माजूस है बाकी बाकी थी फीर उनमें कोई दिखत नहीं लिकिन इन में तो कुछ भी फरक नहीं किसी और बेटा च्लागी है, किसी का दोज चला गए किसी का भाय चला है उनको कोई परक नहीं पहर फड़ा, तो आज का अपना काम है इनको चलाने का जो कि कल था चाचा जी का, आज वापिस से हमा रहो ग realization, जाटिए जी आज कुछ खेत में काम करेंगे पर कि फिर हम अपने हर दिन का काम था है पिछले कुछ दिनों से हम यह रहे हм यह काम आज भी हमें वापिस करना है तो कल यहाँ पे दो अपने बेल वापिस से आ गए तरने के लिए तो आज भी दोनों बेल है और लक्षमी की मा और लक्षमी दोनों है तो लक्षमी है तो अपनी मा का दूद पिने के लिए इच्छी पीछी घूम रही और दूद है तो उतना है ने कि वो पूरा दिन पिये तो एकाद लिटर के आसपास मुश्किल से होता है वो भी वो अभी देखो लक्षमी के हैट की ऐसाब से कनमी की तो पूराद है यूदर लक्षमी को मना कर रही है लेकिन लक्षम्ही है तो ऐसामने प्षान सब्सक्राइब और प्रश्चा का रहा है लेकिन वूुँ है तो गुमफिर के दूरी पी रही हो अगर अज यह यह आज चलता रहेगा ऑर नहीं तो गाई से ज से चारा खाएगी नहीं दूर लक्ष्मी खाएगी तो अभी लक्ष्मी अपने माँ को परिशान नहीं कर रही है और कफी देर तक उसने धूड प्यात दूज तो था नहीं लेकिन प्यों की कोशिच कर रहे थी काफी देर चाहरे की कोई जरुवत नहीं यहां पर इसको लगता है अरम से अपने को भर पेट मिल जाता है सुबह शाम और सब मिल जाता है क्यूराग मिल जाती इसलिए इसको पता ही नहीं है कि आप चाहरा खाना पड़ता है तो आज के दिन तो ऐसे घुमेगी थोड़ा बूती खाएग खते हैं तो रहरहे नहीं जाता हैं तो ऐस सब्सक्राइब जाता है जाता है लेकिन आज आनी के बाद आप तक एक भी आवाद लगाई नहीं पेर में रस्टे भी नहीं बांदी क्योंकि उसको उसके बच्ची चाहिए थी जो कि उसके पास है तो उसको फाम की कुई जरुवत नहीं जहां उसके बच्ची वहाँ पर अपनी लक्षमी की माँ तो मतलब लक अपने गाए अब तक तीसे ओर के आई नहीं दो लोगों की है लेकिन अपने यहां नहीं अलग हो और वह अलग चला रही अलग जगा पर तो हम गुदर ली जाना चाहते है कि उदर में भी सही नहीं लगता है हमें अलग रहना और अख्यले में अच्छा लगता है क्योंकि अख्यले में अपनी बढ़िया सिखाती है फिर बाकी अगर जूने में हो फिर टिक है अभी देखो अपनी सुमन कितने भाग के जा रही सामने किसी ने एक खचर बांद हुआ है बच्चों नहीं किया होगा यह कार नहीं बच्चे उस पर बैटते भूम दे कोई लेके आया ह सुमन की चोटी बेन भी जा रही मतलब वह अलगी रहते तीनों देखो अभी उसी खचर के पास जा रहे और यह रहा सामने बंद हुआ और इसको बांदा है किसी ने यह देखो यह पर इतनी बारिक रस्ती से बांदा है कि कभी भी चूट के भाग जाए और अभी खाबिरा आपड़ा से चाहरा सकराम भी आ गया है कि अधेखो यह सारी देखो कितनी सारी प्रेव है कम से कम त्यक्तव क्या सब्सक्री होगी तोटी पूरा मतलब छुंदे ही जुंदे और कापी सारी बाकि कुछ और अलग और अपनी गाए यह रही है अपने सकराम से थोड़ा ही बहुत अभी जुंडी जुंडी आपके फिर गायों का जुंड ब्राव उतरो सामने अलग है तो इधर पकपक महीं आए तो अपनी लक्षमी है जो कि बक्रियों से डर रही है और उसकी माँ को छोड़ के भी हो अलग भागने की कोशिश करती है इसको बक्रियों में क्या दिख रहा है पता ही नहीं बक्रियों से काफी डर रही है उसकी माँ को खोज रही है और उसकी माँ है तो बक्रियों में अंद यह देखा डरी हो काफी तो अभी शाम के साड़े पाज बच चुके है और अभी इनको में पास में लेकर आ चुको तो थोड़ी देर में याद से निकलना है चार्चे जा रहा है अभी इनको लेने के लिए तो दो लोग मिलके हम इन सब को अभी ले जाएंगे रास्ते से तो मा ने बढ़िया खा लिया थोड़ा तो अभी कल से लक्षमी भी सरी से खाएगी पाकि अभी उसके खुराग बंद होगी चारा बंद होगी अभी रहेगी इनके साथ थोड़ी दिनों में उसको भी अच्या आदत लग जागी तो अभी थोड़ी दिर में निकलते हैं यहां से इन सबको लेगे तो अभी अपनी सभी गायब बंद हुए है और इन सबकी खुराग खानी अभी हुए है और इस साथ में अपने आरती और विक्रम भाई सब दोना आत्वी के इनको दवा पिलानी है भाकि फिर कपिला अभी तक और रही सामने सेप्टरू में और उसके साथ गुडिया भी है तो दोनों उदा है इस साइड में मंगल और गोरी इस साइड में राम जी और लक्ष्मी जो कि हम उसको ले आए वापिस और अभी यह सुबह वापिस चली जागी क्योंकि अभी उदर उसने चारा कुछ खाया नहीं था तो रात को यहापर थोड़ा खा ले सुबह यहापर चारा नहीं देंगे सुबह अपने मा के साथ उदर खा लेगी फिर कल श्याम को इदर ले आएंगे फिल श्याम को चारा दे देंगे तो खुराक और एक टायम का चारा हम इदर देंगे बाकि फिर एक टायम का चारा उदर खा लेगी तो शुरुवाती दिनो इसे लिए हम इसको ले के आ है या तो बार के लौन के रखा ए तो बार के आप रहे गी SAND-ध गंगा को अगर लगा तो फिर रात को एक सांधर के लगा? कर दिए जा रहा है और पिछले किसों दिनों से इसके तब्वह ठीक नहीं थी तो हर दिन श्याम के लिए उसको जो इंजक्शन है वह देने थे तो अभी आज के आखरी की दिन के जुके अभी दिये जा रहा है और आरती कि मअ भी जल्दी ठीक हो जाएगी और थोड़ी दिकक करती वह भी बढ़िया से क्लियर हो जाएगी तो अब अपनी खुल रही है एक एक करके और सुब के चाहर की कुट्टी फार्म के अंदर डाल दीगी है इस वाले में चोटे चार सेतान है बंद और पानी भी है चारा भी है बढ़िया से लक्षमी सुबह वापी चली जाएगी तो देखते गंगा को एक सेट बांदेंगे अगर मस्ति करेगी तो या फिर अंदर इनके साथ खुली रहेगी वाकि हमने रादा को बाहर बांदाए कि उसके बाहर निकल जाने का डर है वहाँ पर लगड़ी लगाने का काम भी बाकी वह भी करना पड़ेगा क्या पता रात क निकल जाए और बाद में दिक्कत हो इसलिए हमने इसको बाहर रखाए तो एक दिक्कत जो डर है वह नहीं राएगा कि भी ये निकल जाएगी रात को अभी तो गंगा खोला है थोड़ी दिर में पता चल जाएगा कि ये चुप चाप तरी किसे खारी या फिर बानना पड़ ओर इस साइड में छोटे चारा शातन को बन किया लेकिन 4 नहीं ड़ा तो अभी जादा कुछ तो पृषान नहीं करे थी लेकिन क्या पता रात को करेए तो ना करी इसलिए हमने बीज़िए है भाकि फिर कोई दिक्कत है ने बंडि हुई है और वहाप उसके लिए अलग चा भागी फिर इस साइड में जो भी सारी गाए और सारी खुली है और उसके बिढ़िया से खा रही है एक जो टब सामने आला और खाली पड़ा है मतलब वहाँ पर भी एक घाए खा सकती है खबुतरों को बन कर दिया है बाकी फिर सारे काम हो चुके एक यह बाहर बन दिये डौक को खाना मिल गया सारे काम निप्टा ले तो यह थी हमारे आज की वीडियो उम्मीद करता हो कि आप सबको अच्छी लगी होगी आज के लिए बस इतना ही कल में देख नए वीडियो के सा तब तक के लिए जय हिन जय भारत